हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं आपकी दोस्त पायल आपका इस वीडियो में स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सुमित बगड़िया के StockMarket एनालिसिस और मंडे के लिए उनकी रिकमेंडेशन स्टॉक के बारे में। उनका कहना है कि ओवरऑल मार्केट का बायस इंप्रूव हो चुका है क्योंकि निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स ने 21 डीएमए सपोर्ट लेवल 24,050 को रिक्लेम कर दिया है। सुमित बगड़िया के अकॉर्डिंग निफ्टी फिफ्टी का रेजिस्टेंस 24,400 पर है, जिसे तोड़ना मार्केट के लिए एक अच्छा चैलेंज हो सकता है। अगर निफ्टी अपने करंट सपोर्ट 24,050 को तोड़ता है तो ये 23,650 या 23,550 लेवल तक गिर सकता है। इस वजह से उन्होंने डे ट्रेडर्स को बुल कॉल्स अवॉइड करने और स्टॉक स्पेसिफिक स्ट्रेटजी अडॉप्ट करने की सलाह दी है। दोस्तों, सुमित बगड़िया ने मंडे के लिए बाय के लिए तीन स्टॉक की सिफारिश की है, जिसमें से फर्स्ट स्टॉक है एम एन एम, सेकंड है Tata consumer products and third है ओ एन जी सी। तो चलिए दोस्तों, इन तीनों स्टॉक के टारगेट प्राइस और स्टॉप लॉस के बारे में बात करते हैं। पर उससे पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं एम एन एम की। एम एन एम का स्टॉक अभी 2966 पर ट्रेड कर रहा है, जो एक अच्छा अपट्रेंड दिखाता है। ये स्टॉक अपने 50 डेज ई एम ए पर सपोर्ट लेकर ऊपर जा रहा है। अगर ये 3000 के रेजिस्टेंस को तोड़ता है तो ये 3150 तक जा सकता है। आर एस आई 52 पर है, जो पॉजिटिव मोमेंटम को शो करता है। तो अगर आप नए इन्वेस्टर हैं तो अभी के सी एम पी पर बाय करें। टारगेट प्राइस 3250 के साथ स्टॉप लॉस 2850 रखें। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि StockMarket में पैसा बनाने के लिए सिर्फ टिप्स या रिकमेंडेशन पर डिपेंडेंट रहना पड़ता है तो आपको अपना अप्रोच बदलने की जरूरत है। हम लेकर आए हैं एक कंप्रेसिव Fundamental Analysis कोर्स जो आपको ये सिखाता है कि कैसे आप खुद से स्टॉक का एनालिसिस कर सकते हैं और सही इन्वेस्टमेंट चूज कर सकते हैं। दोस्तों, इस कोर्स में हम आपको सिखाएंगे balance sheet, profit and loss statement और कैश फ्लो स्टेटमेंट का एनालिसिस कैसे करना है, की रेशो जैसे पी रेशो, डेप्ट इक्विटी रेशो और आर ओ ई का यूज कैसे करना है, कौन से सेक्टर और कौन सी कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करना प्रॉफिटेबल हो सकता है और लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए स्टॉक कैसे आइडेंटिफाई करें। ये सब हम आपको हमारे Fundamental Analysis कोर्स में सिखाएंगे। ये कोर्स आपको एक इंडिपेंडेंट इन्वेस्टर बनने में मदद करेगा ताकि आप अपने फाइनेंशियल गोल को कॉन्फिडेंटली अचीव कर सकेंगे। तो दोस्तों, आपका एक स्टेप आपकी फाइनेंशियल फ्रीडम की तरफ ले जा सकता है। तो देरी किस बात के दोस्तों, आप अभी डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाकर हमारा Fundamental Analysis कोर्स ज्वाइन करो, जो कि आपको सिर्फ मिलने वाला है 550 रुपीज में। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ 550 रुपीज में आपको ये कोर्स मिलने जा रहा है। तो जल्दी से लिंक पर जाइए, क्लिक करें और हमारे कोर्स में इन्वॉल्व करें। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं सेकंड स्टॉक के बारे में, जो कि है Tata consumer products. Tata consumer product का स्टॉक 957 के आसपास ट्रेड कर रहा है, लेकिन ये अभी अपने 20 डेज और 50 डेज ई एम ए से नीचे है। अगर ये 970 के रेजिस्टेंस को तोड़ता है तो ये 1030 तक जा सकता है। ट्रेडिंग वॉल्यूम में थोड़ा इंक्रीज दिख रहा है, जो मार्केट इंटरेस्ट को बढ़ाने का सिग्नल है। सो सुमित बगड़िया ने ये एडवाइस दी है, आप 950 के आसपास बाय करें और स्टॉप लॉस 920 रखें विद टारगेट प्राइस 1030। चलिए दोस्तों, अब क्विकली थर्ड स्टॉक के बारे में भी बात करते हैं, ओ एन जी सी।
का स्टॉक अभी 256 पर ट्रेड कर रहा है, लेकिन ये अभी भी अपने 20 डेज, 50 डेज और 100 डेज ईएमए के नीचे ट्रेड कर रहा है। ये एक रिकवरी फेज में है, लेकिन अगर ये ईएमएस के ऊपर बंद होता है तो बुलिश मोमेंटम दिख सकता है। सो सपोर्ट लेवल 245 पर है, रेजिस्टेंस 270 के आसपास है, जो कि 50 डेज ईएमए के करीब है। सो सुमित बगड़िया ने ये एडवाइस दी है कि 245 के स्टॉप लॉस लगाए और टारगेट प्राइस 270 रखे और 256.70 पर बाय करने की सलाह दी है। सो दोस्तों, सुमित बगड़िया के लिए ये स्टॉक्स पिक शॉर्ट टर्म के लिए अच्छे अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करते हैं, लेकिन हर इन्वेस्टमेंट से पहले अपने रिस्क और कैपिटल को समझना जरूरी है। अगर आप StockMarket के बेसिस और इन डेप्थ एनालिसिस सीखना चाहते हैं तो हमारा Fundamental Analysis कोर्स ज्वाइन करना मत भूलिए। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो का फीडबैक कमेंट सेक्शन में शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Until then stay tuned, stay curious.